आज हम बनाएंगे बिना बेक के हुए 15 मिनट में फ्रोट केक क्यूंकि आज इसे हम ब्रैट से बना रहे हैं सबसे पहले हम ब्रैट की किनारियों को काट कर अलग कर लेंगे और इसे फेके नहीं आप इसे सुखा कर ब्रैट क्रम बना सकते हैं दिआन रखे जो आप ब्रैट लेंगे वो फ्रैश ही लें इसी तरीकी से सारी ब्रैट काट कर रख लें अब एक ब्लेट लेंगे और सेंटर में लगा देंगे whipping cream, whipping cream को मैंने पहले ही बना कर तयार कर लिया था एक cup whipping cream और उसे electric beater से beat करके रख लिया था अब इस तरीके से 4 bread रख देंगे, इसे heart shape हम बाद में देंगे इस तरीके से 4 bread हों को set कर दें प्रेट पे, एक cup दूद में तीन चम्मच चेनी को मैंने घोर लिया था और इस तरीके से बॉटल में डाल लिया और ब्रैट के उपर लगा देंगे, इस तरीके से करने से ब्रैट सोफ्ट बने रहते हैं पानी का इस्तेमाल इसमें ना करें, दोथ का ही करें अब इसके उपर whipping cream लगा देंगे, चारो तरफ अच्छे से लगा दे, इस तरीके से चारो तरफ अच्छे से cream लगा दे, cream लगाने के बाद कुछ हम fruit diet करेंगे, तो मैंने यहां अंगूर लिया है, अंगूर को अच्छे से दो लिया, दोने के बाद एक अंगूर को बीच में स काट कर लें तो मैंने काट लिया है और इस तरीकी से इसे फैला देंगे चारो तरफ इसके बाद हम दूसरी लियर रखेंगे ब्रैट की इसको भी सेम तरीके से हम इसके उपर दूद लगाएंगे ताकि यह सौफ्ट बने रहे दूद लगाने के बाद इसके उपर क्रीम लगाएंगे यह मैंने क्रीम अच्छे से लगा दिया है अब इस पर आट करेंगे औरेंज औरेंज को मैंने नाइप से काटा फिर उसमें से बीच को अलग कर दिया है फिर लगाएं अब थर्ड लेयर लगाएंगे सेम तरीकिसे दूच से सोक करेंगे ब्रैट को और क्रीम लगा देंगे फिर इसके उपर लगाएंगे स्ट्रॉबरी स्ट्रॉबरी को मैंने दो कर काट लिया है इस तरीकिसे लगा दें स्ट्रॉबरी लगाने के बाद इस पर हम फोर्ट लेयर रखेंगे और सेम तरीकिसे दूच से सोक करेंगे अब फाइनल इस पर हम क्रीम नहीं लगाएंगे इसको हार्ट शेप देंगे एक पेपर को मैंने हार्ट शेप दिया था अब इस तरीके से हम ब्रैट के उपर रखेंगे पहले केक के उपर इस पेपर को सैट कर लें फिर इस तरीके से नाइफ से काट लें इसे जो आप नाइव से काटने के बाद साइट की ब्रैट को हम हटा देंगे कुछ इस तरह के से अब पेपर को भी हटा देंगे और यह आप देख सकते हैं बिना मोल्ड के हार्ट शेप कितनी बढ़िया बनी है अब प्लेट को साफ करेंगे एक पाइपिंग बैग में मैंने वेपिंग क्रीम को डाल लिया है अब इस तरह के से हम इसको हार्ट शेप देते हुए इसके उपर क्रीम लगाएंगे ऐसे करने से क्या होता है जब आप पाइपिंग बैग में क्रीम भरके इसके उपर लगाते हैं तो एक सा बनता है टेड़ा बिल्कुल नहीं होगा चारो तरफ से इसी तरीके से हम पाइपिंग बैक से क्रीम लगा देंगे इसके उपर अब इसे हम फाइनल फिनिशिंग देंगे फाइनल फिनिशिंग के बाद आप देख सकते हैं यह कितना सुन्दर लग रहा है कोई नहीं कह सकता यह बिना मोल्ट का या फिर यह ब्रैट से बना है अब मैंने लिया है एक चमच नीट्रल जेल इसमें डालेंगे एक चमच पानी और दोनों को मिक्स कर लेंगे मिक्स करने के बाद इसमें डालेंगे दो तेन डॉप रेड जेल कलर आप चाहे तो कोई दूसरा कलर भी ले सकते हैं अच्छे से मिक्स कर लें मिक्स करने के बाद इसे एक पाइपिंग बैग में डाल लेंगे यह मैंने डाल लिया है अब इस तरीके से हम केक की किनारियों पर लगाएंगे मैंने कुछ इस तरीके से डिजैन बना है आप चाहे तो इसे पूरा रैट कर सकते हैं इसे 10 मिनट के लिए फ्रिज में रखेंगे और बाकी जो क्रीम बची है इसमें डालेंगे रैट जैल कलर दो तेन ड्रॉप डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर ले और एक पाइपिंग बैग में डालने डालने के बाद इससे हम रैड रोस बनाएंगे इस पे लाइट पढ़ रही है इसलिए रैड कलर दिखाई ने दे रहा अब इसे हम केक पर लगाएंगे एक सीजर ले ले और इस तरीके से अराम से उठाएं केक के उपर इस तरीके से लगा दे और इसी तरीके से हम बागी फ्लावर भी बना कर तयार कर लेंगे और लगा देंगे और यह आप देख सकते हैं यह कितना सुन्दर लग रहा है अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो अच्छी रगती है तो अपने फैमिली और दोस्तों के साथ शियर करें अब इसके उपर लीफ बना देंगे इस तरीके से वेपिंग क्रीम में मैंने ग्रीन जैल कलर एट किया था अब इसके अंदर इस तरीके से हम लीफ बना देंगे जब मैंने ये केक बना कर रेडी किया तो हस्बेंट को बिल्कुल मालूम ही नहीं पढ़ा ये मैंने ब्रैट से बनाया है और बिना मोल्ड के उन्होंने सोचा ये मैंने बेक करके बनाया है और मोल्ड से और ये आप देख सक गादेंगे इससे के अंदर थोड़ी चमक भी आती है और खाने में बहुती टेस्टी लगता है अब इसे एक घंटे के लिए हम फ्रिज में रखेंगे एक घंटे बाद मैं इसे आपको काटके दिखाते हूं यह अंदर से बहुती ज्यादा कलरफुल और खाने में बहुत ही तेस्टी बना है यह आप देख सकते हैं अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब करें बैल आइकन को प्रेस करना ना भूले ताकि मेरी नई वीडियो आप देख सकें मिलते हैं अगली वीडि झाल